प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल से प्रस्तुत है शिवपुरी जिले की चिट्ठी। आलेख रंजीत गुप्ता, वाचक स्वर संयुक्ता बैनर्जी। शिवपुरी जिले में इन दिनों बारिश का दौर चल रहा है। पिछले कुछ दिनों से लगातार बारिश का क्रम बना हुआ है। इससे खरीफ सीजन में फसल बोने वाले किसानों को राहत मिली है। जिले में अभी तक तीन सौ इक्कीस दशमलव नौ एक मिलीमीटर औसत वर्षा दर्ज हो चुकी है। जिले में औसत बारिश का आंकड़ा आठ सौ सोलह दशमलव तीन मिलीमीटर का है। लगातार बारिश होने से अब किसान वर्ग खेती किसानी के काम में लग गया है। जिले में सोयाबीन, मूंगफली की फसलें प्रमुख तौर पर होती हैं। शिवपुरी जिले में पिछले दिनों नगरीय क्षेत्रों और पंचायत क्षेत्र में चुनाव शांतिपूर्ण ढंग से हुए। इन चुनावों को लेकर जिला प्रशासन ने सुरक्षा और शांतिपूर्ण मतदान को लेकर आवश्यक इंतजाम किए थे। कलेक्टर और जिला निर्वाचन अधिकारी अक्षय कुमार सिंह और पुलिस अधीक्षक राजेश सिंह चंदेल सहित अन्य प्रशासनिक अधिकारियों ने लगातार चुनाव पर मॉनिटरिंग रखी। जिले में नगरीय क्षेत्र के दूसरे चरण के लिए मतदान के दौरान शिवपुरी नगर पालिका और छह नगर परिषद करैरा, मगरौनी, पोहरी, बैराड़, कोलारस, पिछोर के लिए मतदान हुआ। शिवपुरी नगर पालिका के उनतालीस वार्डों की मतों की गिनती के दौरान भाजपा के 22 वार्डों में, कांग्रेस के 10 वार्डों में और सात निर्दलीय पार्षद जीते हैं। अब पार्षदों द्वारा नगर पालिका अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का चुनाव होगा। चुनावों के क्रम में ग्राम पंचायत उप सरपंच के लिए निर्वाचन के लिए तिथियां निर्धारित की गई हैं। द्वितीय चरण में पिछोर, नरवर और कोलारस में आज 25 जुलाई को और तृतीय चरण में विकासखंड पोहरी, करैरा और शिवपुरी में 26 जुलाई को सम्मेलन आयोजित किया जाएगा। इसके अलावा जिला पंचायत अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के निर्वाचन के लिए सम्मेलन 29 जुलाई को आयोजित किया जाएगा। शिवपुरी में पिछले दिनों कलेक्टर अक्षय कुमार सिंह और पुलिस अधीक्षक राजेश सिंह चंदेल ने मानसून सत्र को देखते हुए होमगार्ड्स कार्यालय शिवपुरी में आपदा प्रबंधन की तैयारियों का जायजा लिया। इस बार मानसून सत्र के दौरान पूरे जिले में अलग अलग स्थानों पर आठ डिजास्टर रिस्पांस सेंटर बनाए गए हैं। शिवपुरी में पिछले दिनों शहीद चंद्रशेखर आजाद की जयंती मनाई गई और इस अवसर पर विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन किया गया। खेल और युवा कल्याण अधिकारी के के खरे ने बताया कि विभाग द्वारा शहीद चंद्रशेखर आजाद की जयंती पर साइकिल रैली का आयोजन किया गया। शिवपुरी में पिछले दिनों शासकीय आईटीआई में एक दिवसीय अप्रेंटिसशिप मेले का आयोजन किया गया। मेले में लगभग छह आवेदकों ने पंजीयन कराया। शिवपुरी के कृषि विज्ञान केंद्र पर पिछले दिनों कृषक संगोष्ठी सह जन अभियान का आयोजन किया गया। शिवपुरी जिले में एक जिला एक उत्पाद के तहत टमाटर को चिन्हित किया गया है। कलेक्टर ने बताया कि अब जिले में सेडमैप द्वारा प्रोजेक्ट शुरू किया जाएगा और क्लस्टर बनाकर काम किया जाएगा। पिछले दिनों शिवपुरी जिले में पशुपालन विभाग के बड़ौदी फार्म पर ड्रोन तकनीक की मदद से बीज रोपित किए गए। अभी अंकुर अभियान के तहत वृहद वृक्षारोपण अभियान चलाया जा रहा है और पौधे लगाए जा रहे हैं। बड़ी संख्या में सहजन के पौधे तैयार किए जा रहे हैं।
शिवपुरी जिले में 11 से 17 अगस्त तक हर घर तिरंगा, घर घर तिरंग अभियान चलेगा। इस अभियान को लेकर पिछले दिनों जिला कलेक्टर ने एक बैठक ली। बैठक में कलेक्टर ने शाला प्रभारियों से कहा कि अभियान का मुख्य उद्देश्य देशवासियों में राष्ट्रीय ध्वज के बारे में जागरूकता उत्पन्न करना है। इस अभियान के क्रियान्वयन के लिए नोडल अधिकारियों की नियुक्ति कर दी गई है। पिछले दिनों शिवपुरी के केंद्रीय विद्यालय में राजभाषा विभाग की तरफ से एक दिवसीय हिन्दी कार्यशाला का आयोजन प्राचार्य संजय कुमार शर्मा की अध्यक्षता में किया गया, जिसमें विद्यालय के शिक्षक शिक्षिकाएँ और कार्यालय कर्मियों ने भाग लिया। प्राचार्य श्री शर्मा ने राजभाषा अधिनियम की विस्तृत जानकारी दी। राजभाषा प्रभारी मोहन मुरारी ने राजभाषा अधिनियम पर प्रकाश डालते हुए समस्त शिक्षकों और विद्यालय कर्मियों को हिन्दी का शत प्रतिशत प्रयोग करने के लिए सुझाव दिया। शिवपुरी शहर में केंद्र सरकार की महत्वाकांक्षी योजना आयुष्मान योजना के तहत विभिन्न वार्डों में कैंप लगाकर आयुष्मान कार्ड बनाए जा रहे हैं। इसी क्रम में वार्डों में राशन की दुकानों पर ये कैंप लगाए जा रहे हैं। एक महीने तक ये कैंप लगाए जाएँगे। जिले में अंकुर अभियान के अंतर्गत वृक्षारोपण को बढ़ावा देने पर मध्यप्रदेश पर्यावरण विभाग के प्रमुख सचिव अनिरुद्ध मुखर्जी ने शिवपुरी जिला कलेक्टर अक्षय कुमार सिंह की प्रशंसा की है और उन्हें प्रशंसा पत्र भेजा है। देश की नई राष्ट्रपति के रूप में श्रीमती द्रौपदी मुर्मू के निर्वाचन होने के बाद शिवपुरी में भी खुशी का माहौल देखा गया। इस दौरान शिवपुरी में भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने मिठाई बांटी और आतिशबाजी कर उत्सव मनाया। जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।